तो तक्नीक, चूंकि ये तक्नीक व्यक्ति परक, यानि सब्जेक्टिव टेक्नॉलोजी है, जिन तक्नीकों का आप अभी इस्तिमाल कर रहे हैं, वो बाहरी तक्नीके हैं, अब मैं एक सब्जेक्टिव टेक्नॉलोजी के बारे में बात कर रहा हूँ, ये आपके बारे में हैं यहां आप ही वो software हैं, जिसे आप चलाने की कोशिश कर रहे हैं, मूल रूप से, अगर आप खुद को देखें, तो फिलहाल आप उस software के अनुसार काम कर रहे हैं, जो आप खुद बन गए हैं, आप कैसे परिवार में पैदा हुए, कैसे माता-पिता, कैसा स्कूल, कैसे दोस्त कैसा वातावरण, कैसा धर्म, कैसा समाज, इस समय आप वैसे ही व्यक्ति हैं, है न? तो ये software आपके अंदर उट-पटांग तरीके से हर उस आदमी ने लिखा, जिसके आप संपर्क में आएं, इसे trained professional ने नहीं लिखा, हर वो इनसान जो आपसे मिला, उसने इसमें कुछ डाल दिया, आप जहां भी गए, किसी ने आपके सर में कुछ भर दिया, आपके पास और कहां से न ले, अगर आप कहें, मुझे ये इनसान पसंद नहीं है, मुझे इससे कुछ नहीं लेना, तो आप दूसरों के मुकाबले उससे कहीं ज्यादा लिएंगे, ये इसी तरह है, तो फिलहाल जिस तरह से आप सोचते हैं, महसूस करते हैं, समझते हैं और अपने जी कि पकड़ इतनी गहरी है, अगर कोई ऐसा व्यक्ति, जिससे आप अच्छे से जानते हों, आपका करीबी परिचित, वो एक मील दूर चल रहा है, आप उसका चैरा नहीं देख सकते, लेकिन सिर्फ उसके हिलने के तरीके से आप जानते हैं, कि वो ये व्यक्ति है, क्योंकि क्योंकि उसके शरीर के हिलने का तरीका, वो सिर्फ वैसे हिलाता है, जैसे उसका सॉफ्ट्वेर लिखा गया है, लेकिन ये सॉफ्ट्वेर अचेतन अवस्था में लिखा गया था, अब अगर हम थोड़ी आजादी चाहते हैं, अगर हम थोड़ा रूपांतरंड चाहते हैं तो हमें आपके और आपके सौफ्ट्वेर के बीच थोड़ी दूरी पैदा करनी होगी अगर आपने गहरी पैचान बना ली है तो आप उसी में खो गए हैं और वही बन गए हैं अब आपको थोड़ी दूरी पैदा करनी है आपने बुद्ध शब्द के बारे में सुनाए? अगर मैं बुद्ध कहता हूँ, तो शायद आप हमेशा गौतम बुद्ध के बारे में ही सोचते हैं गौतम अकेले बुद्ध नहीं है, ये उनका नाम नहीं है वो बुद्ध बन गए थे, ऐसे हजारों बुद्ध हो चुके हैं और आज भी हैं बुद्ध का अर्थ है, बुद्ध का अर्थ है बुद्धी, यानि इंटलेक्ट, ध़ का अर्थ है, दादा, वो जो उपर हो, जो अपनी बुद्धी से उपर है, वो बुद्ध है, एक बार, जब आप अपनी बुद्धिक प्रक्रिया से उपर उड़ जाते हैं, तो आपके जीवन में दुख समाप्थ हो जाते हैं, क्योंकि सारे दुख आपके लॉजिकल माइंड में पैदा होते हैं, जब आप अपनी बुद्धी में फसे होते हैं, तो आप लगातार दुख ही रहने वाले इंसान होते हैं, आपको जहां भी डाला जाए, आप खुद ही दुख पैदा करने का तरीका ढून लेते हैं, आपके डर, चिंताएं, टेंशन, स्ट्रेस, देखे ज़रा, लोग किसी भी चीज को लेकर दुख ही हो सकते हैं, हां? है कि नहीं? लोग दुनिया में किसी भी चीज को लेकर दुख ही हो सकते हैं, देखे ज़रा, अगर आप पड़े लिखे नहीं हैं, तो उसका दुख, अगर पढ लिख लें, तो दुख, अगर आपको नौकरी नहीं मिलती, तो दुख, अगर नौकरी मिल जाए, तो दुख, अगर आपकी शादी नहीं होई, तो दुख, शादी हो जाए, तो दुख, अगर बच्चे नहों, तो दुख, बच्चे हो जाए, तो दुख, है न? लोग दुखी हो सकते हैं, लगभग हर चीज के कारण बुद्धी का यही स्वभाव है जब आप बुद्धी में फसे होते हैं, तो जीवन ऐसा ही होता है अगर आप बुद्धी से नीचे हैं, तो आपको इतना दुख नहीं होगा जानवरों को उतना दुख नहीं होता जितना आपको होता है अगर बाहरी चीजों की व्यवस्था हो जाए तो वो ठीक ठाक रहते हैं उन्हें उतना दुख नहीं होता जितना इंसान महसूस करते हैं, है न? तो अगर आप बुद्धी से नीचे आ जाएं, तो आप ज्यादा दुखी नहीं होंगे जैसा कि आपने सवाल किया अगर आप बुद्धी से उपर हैं, तो आप बुद्ध हैं अगर आप बुद्धी से नीचे हैं, तो शायद हम आपको बुद्धु कह सकते हैं अगर आप बुद्धी में फसे हैं, तो लगातार दुख तो दुखों से बचने के लिए, लोग बुद्धी से नीचे जाने के कई तरीके इजाद कर रहे हैं बहुत ज्यादा खाना, शराब, शारिरिक सुखों में बहुत ज्यादा समय बिताना ये सभी वो तरीके हैं, जिनसे आप अपनी बुद्धी की यातना से कुछ देर बचने की कोशिश कर रहे हैं आप शराब पीते हैं, और कुछ घंटों के लिए आप अच्छा मैसूस करते हैं पर फिर जीवन अधिक जोर शोर के साथ आपको दबोच लेता है ये आपको जाने नहीं देगा अब ये जीव जो बुद्धी से नीचे था, किसी तरह बुद्धी तक पहुँच गया है इससे बाहर निकलने का एक ही रास्ता है, बुद्धी से परे अपना विकास करना तो योग का मूल सिध्धान्त और तकनीक यही है कि इससे परे कैसे जाएं तो इससे अभी कैसे करें भीतरी तकनीकों को ऐसे वातावरण में नहीं सीखा जा सकता, जहां कमिट्मेंट नहों आपको एक कमिट्मेंट से भरे फोकस्ट वातावरण की जरूरत होगी वरना यह आपकी पकड़ में नहीं आएगा यह कोई शिक्षा नहीं है, यह एक साधन है किसी साधन के इस्तिमाल से पहले आपको एक खास थिती में होना चाहिए आप में एक स्थर का कमिट्मेंट होना चाहिए एक स्थर की ग्रहनशीलता होनी चाहिए वरना ये काम नहीं करेगा क्योंकि देखिए अगर आप एक chemistry lab में जाते हैं अब दो chemicals लेते हैं अगर आप उन्हें मिलाते हैं तो कुछ होता है लेकिन अगर आप उन्हें मिलाने के लिए तयार नहीं है अगर आप यहाँ बैठ कर बस सोचते रहेंगे कि इससे क्या होगा उससे क्या होगा आप बस सभी गलत निश्कर्शों पर पहुँचेंगे जब तक आप मिलाते नहीं हो सकता है या आपके चेहरे पर फट जाए लेकिन जब तक आप मिलाते नहीं आपको इसके बारे में पता नहीं चलेगा लेकिन अब आप ही chemical हैं, आप ही chemist हैं और आप ही experiment है सब कुछ आप हैं अब आपको एक अलग तरह की laboratory की ज़रूरत है वरना ये काम नहीं करेगा अगर ये बाहरी होता, तो हम सिर्फ एक किताब लिखकर आपको दे सकते थे लेकिन चूकि ये भीतरी है, हमें आपको step by step ले जाना होगा क्योंकि ये बोध और अनुभव का एक पूरी तरह से अलग आयाम है लेकिन क्या ये मेरे लिए संभव है? ये हर इनसान के लिए संभव है अंदरूनी तोर पर हम सभी समान रूप से सक्षम हैं हम अलग अलग तरीकों से सक्षम नहीं है हम सभी में खुश होने की क्षमता है, है न? अगर आप एक पल के लिए भी खुश रहे हैं यानि आप में खुश होने की क्षमता है बात सिर्व ये है कि आप वहां टिक नहीं पाते यही असली मुद्दा है इस ग्रह पर ऐसक कोई इंसान नहीं है, जो कभी भी खुश नहीं रहा हर इंसान कभी न कभी खुश रहा है यानि कि उसके पास खुश होने की क्षमता है बस वो वहाँ टिक नहीं पाता इसलिए उसे इस टेकनॉलोजी की जरूरत है कि वो अपने भीतर के माहौल को कैसे बरकरार रख सके यह संभव है